Hey everyone, this is Soyeb Aftab और आज के इस वीडियो में मैं एक इशू के बारे में बात करने वाला हूँ जो अभी यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा चल रहा है। मेरे को इस बारे में कोई आइडिया नहीं था, बस मेरे को एक ईमेल आया और उस ईमेल में एक यूट्यूब लिंक थी, तो मैंने उसको खोल के देखा और उसमें मेरे को पता लगा कि यार तीन टीचर्स हैं, MD sir, Sarvesh sir, Tarun sir, जो पहले पीडब्ल्यू में थे। मैंने इनका नाम सुना था, मैंने ऑफकोर्स इन लोगों से नहीं पढ़ाई की है, बट फिर भी यूट्यूब के मतलब ये बहुत बड़े टीचर्स माने जाते थे, मतलब स्टार टीचर्स ही थे काइंड ऑफ। और मैं मेरे को समझ आया जितना मेरे को वीडियो देख के स्टार्टिंग में लगा, तीन चार वीडियोस थे, उसमें एक वीडियो मेरे को जो स्टार्ट पहला वाला वीडियो मेरे को देख के इतना पता लगा कि यार उन्होंने जो है लीव कर दिया था पीडब्ल्यू प्लेटफॉर्म को और उन्होंने शायद अपना कुछ स्टार्ट किया है, ठीक है। और फिर एक जो बाद में एक और वीडियो आई जिसमें जो सर थे वो रो रहे थे और मेरे को मतलब वो चीज़ देख के काफ़ी बुरा लगा। बट जो मेरे को जहाँ तक समझ आ रहा है कि कहीं ना कहीं तीन टीचर्स हैं, स्टार टीचर्स जो पीडब्ल्यू प्लेटफॉर्म पे पहले थे, उन्होंने लीव कर दिया है और इससे स्टूडेंट्स पे बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ रहा है जो मैं देख रहा हूँ, क्योंकि मेरे से कनेक्टेड बहुत से स्टूडेंट्स हैं वो भी इस बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। तो मैंने सोचा यार इस पर एक वीडियो बना दूँ, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स हैं जो अब कहीं ना कहीं इसी इशू में, मतलब इसी इशू के चक्कर में उसी चीज़ को लेकर डिस्कस कर रहे हैं। और इस पॉइंट ऑफ टाइम पे जब सिर्फ एक महीना ही बचा हुआ है NEET से पहले, मैं जेन्युइनली एक एडवाइस देना चाहूँगा, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ कि यार कुछ भी इशू हो, पहले तो तीन चार चीज़ें हैं। पहला कि कोई भी इशू हो, आपको अंदर की बातें नहीं पता है, आपको नहीं पता क्या सही है क्या गलत है, अंदर में क्या हुआ है। और हमेशा यार, हमेशा ज़रूरी नहीं है कि एक साइड सही हो एक साइड गलत हो, कई बार हो जाता है, कई बार दो साइड में कुछ डिफरेंसेस होते हैं। पीडब्ल्यू के लिए एटलीस्ट मैं कहूँगा कि जो अलग सर ने किया है उसमें एक बहुत पॉजिटिव सा चेंज आया तो है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आपका काम ये नहीं है कि यार कौन सही है कौन गलत है इस चीज़ को जज करना। डेफिनेटली कई बार ऐसा भी होता है कि यार दो साइड्स होती है, दो साइड्स के सोचने का तरीका सेम नहीं होता, क्योंकि मैंने वीडियो भी देखा, मेरे को ये चीज़ स्टार्टिंग के वीडियो मेरे को ये समझ आया था कि उन दोनों का जो विजन था उसमें कहीं ना कहीं स्टार्टिंग में सेम था बट बाद में चेंज हुआ, तो इसलिए उन सर ने छोड़ दिया, प्रॉपर तरीके से छोड़ा, रेजिग्नेशन वगैरह दे के। तो इस वजह से यार इस पॉइंट ऑफ टाइम पे स्टूडेंट्स को यहाँ पे दिमाग नहीं लगाना चाहिए जहाँ पे एक्चुअली दिमाग लगाना चाहिए, क्योंकि यार आप एक चीज़ सोच के देखो, आप जो अभी का टाइम है वो NEET से जस्ट एक महीने पहले वो पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। पर्टिकुलरली जो स्टूडेंट्स इस साल NEET दे रहे हैं उनके लिए मैं कहूँगा कि इस इशू पे मत जाओ। इससे पहले भी एक इशू हुआ था, अमन धतरवाल वर्सेस पीडब्ल्यू वाला इशू हुआ था, तो ऐसे इशू यार ये बहुत पुराने टाइम से चलता आ रहा है, ठीक है। अभी ऑनलाइन है तो बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे ये चीज़ें आ जाती है, बट पहले भी अगर आपको पता हो, जैसे जब मैं कोटा गया था, मेरे कोचिंग के टाइम पे एलन के कुछ फैकल्टीज़ ने मतलब छोड़ के अपना एक इंस्टीट्यूट खोल लिया था। तो यहाँ पे ये होता है कि यार ये चीज़ अभी की बात नहीं है, एकदम बहुत पुरानी बात है, एकदम स्टार्टिंग से ये चलता आ रहा है। जब से कोचिंग इंडस्ट्री एस्टेब्लिश हुई थी तब से यही होता है कि यार टीचर्स जो होते हैं वो आ, मतलब जो पॉपुलर टीचर्स होते हैं कई बार उनको कुछ ना कुछ रीज़न की वजह से छोड़ना पड़ता है। इसमें कोई सही कोई गलत, मतलब कुछ केसेस में मतलब ग्रे एरिया होता है, ऐसा कोई ब्लैक एंड व्हाइट हमेशा ज़रूरी नहीं होता है। कई बार ऐसा होता है कि यार एक्चुअली उनका विजन नहीं मिल रहा हो। अब उस पर दिक्कत ये तब आती है जब स्टूडेंट्स आके कमेंट करने लगते हैं, स्टूडेंट्स आके टीचर्स को गाली देने लगते हैं, या फिर स्टूडेंट्स किसी प्लेटफॉर्म को या किसी कोचिंग को गाली देने लगते हैं।
बट यहाँ पे आप एक चीज़ समझना, आपका काम है अभी के लिए सिर्फ पढ़ाई करना। कहीं ना कहीं NEET में अगर आपके नंबर कम रह गए इस चक्कर में तो उस चीज़ के लिए कोई जिम्मेदारी नहीं लेगा। यहाँ पे आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इन इशूज़ से, कोई भी डिस्ट्रैक्शन से, क्योंकि मेरे टाइम पे बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन आए यार। ये टीचर्स वाला तो एक इशू था, ये तब हुआ था जब मैं जस्ट जब मैं कोटा में एडमिशन लेने गया था, उसी पॉइंट ऑफ टाइम पे ये था कि यार कुछ टीचर्स छोड़ के चले गए, जो मेन मेन टीचर्स थे वो तो छोड़ के ही चले गए, बट फिर भी यार इतना फर्क नहीं पड़ा। ऑफकोर्स आपने रिजल्ट भी देखा, उसके बाद बहुत सारे इशूज आए, कोविड एक इशू आया, उस टाइम पे भी बहुत लोग क्या करते थे, दिन भर वही न्यूज़ स्क्रॉल करते रहते थे कि यार क्या अपडेट आ रहा है, NEET पोस्टपोन हो रहा है नहीं, NEET दो बार पोस्टपोन हुआ, तो पोस्टपोनमेंट को रिलेटेड मतलब लोग न्यूज़ को सर्च मारते रहते थे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है यार, इस सब इशू से हटके अभी के लिए सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई पे फोकस करना है। आगे चल के अगर आप इस पॉइंट ऑफ टाइम पे इस सोच में पड़े हो कि यार मुझे कौन से टीचर से कहाँ से पढ़ना चाहिए, तो आप सोच सकते हो, क्योंकि अभी आप मान लो इलेवेंथ में हो या ट्वेल्थ में हो और अभी आप कोचिंग लेने की सोच रहे हो, तब आप इस चीज़ में दिमाग लगा सकते हो कि यार क्या सिलेक्ट करना मेरे लिए ठीक रहेगा। और कहीं ना कहीं बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे भी कमेंट कर रहे थे कि अब आपके पास दो चीज़ें हैं, दो प्लेटफॉर्म है, तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। ऑब्वियसली दो चीज़ें हैं, दो, दोनों जगह से आप पढ़ाई कर सकते हो। देखो यार पढ़ाई आपका होना चाहिए, आपका खुद की पढ़ाई होनी चाहिए, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये नहीं कि यार आप कहाँ से पढ़ रहे हो, कैसे पढ़ रहे हो, वो सब कुछ भी मैटर नहीं करेगा, क्योंकि एग्जाम पेपर जब आएगा NEET का, वो आपको मतलब वो ये नहीं देखेगा कि यार आप कहाँ से पढ़ के आए हो। तो डेफिनेटली पढ़ाई पे फोकस करो यार, अभी बहुत कम टाइम बचा है और सीधे सीधे NEET अच्छे से दो, उसके बाद देखते रहना क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। कहीं ना कहीं सपोर्ट करना आपको, आपको जो भी अच्छा लगता है उसको सपोर्ट कर लेना, बट अभी के लिए सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो। एक दो साल बाद ये चीज़ें मैटर नहीं करेगी। एक दो साल बाद अब डेफिनेटली मैं ये कहूँगा कि सपोर्ट करो, आपके टीचर्स अगर आपसे सपोर्ट मांग रहे हैं आप उनको सपोर्ट करो, बट एक दो साल बाद आपको इतना फर्क नहीं पड़ेगा कि यार कौन सा टीचर कहाँ पे है, कौन सा टीचर क्या कर रहा है, ठीक है। उस पॉइंट ऑफ टाइम पे आप कहीं ना कहीं इस चीज़ से खुश होगे कि यार आपकी पढ़ाई के टाइम पे आपने अपनी पढ़ाई की और आपने अपना सिलेक्शन निकाला। जो स्मार्ट स्टूडेंट्स होंगे, जो टॉपर्स होंगे या फिर जो एक्चुअली सिलेक्शन लेंगे इस साल, वो वही होंगे जो सब कुछ छोड़ के इस पॉइंट ऑफ टाइम पे सिर्फ पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं। तो that's it यार, मेरा एडवाइस सिर्फ इतना ही था। मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।